नमस्कार, मेरा नाम है शिवम दुबे और आप सब अभी Chetna manch देख रहे हैं। यूसीसी यानी यूनिफॉर्म सिविल कोड यानी समान नागरिक संहिता को लेकर के इस वक्त देश में बवाल मचा हुआ है। पक्ष से विपक्ष तक, सड़क से सदन तक, ये तो बवाल आप सब देख ही रहे होंगे। विपक्ष का यह कहना है कि सरकार असल मुद्दों से भटकाना चाहती है, तो सरकार का यह कहना है कि नित-, अ, समान नागरिक संहिता नीति निर्देशक तत्वों में शामिल है, तो इसको, अ, शामिल करना हमारा परम कर्तव्य है। अब सवाल यह है कि समान नागरिक संहिता जिसकी हम चर्चा कर रहे हैं वो है क्या, आपको ये पहले बता देते हैं। समान नागरिक संहिता यानी सभी धर्मों के लिए एक ही कानून। अभी तक क्या होता था कि जैसे शादी, तलाक, उत्तर में या जमीन या संपत्ति के मामले में सभी धर्मों का अपना अलग-अलग कानून हुआ करता था। हिंदुओं के लिए हिंदू पर्सनल लॉ, मुस्लिमों के लिए, अ, मुस्लिम पर्सनल लॉ। समान नागरिक संहिता को, अ, एक तरीके से किस तरह तैयार किया जा सकता है, इस पर 22वें विधि आयोग ने सुझाव मांगे हैं। ये सुझाव आम जनता, सार्वजनिक संस्थानों और मान्यता प्राप्त धार्मिक संगठनों से मांगे गए हैं। इसलिए इसे 30 दिन यानी 14 जुलाई तक का समय दिया गया है। अगर आप भी अपनी राय देना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में हम विधि आयोग का लिंक जो है वो, वो डाल देंगे, आप उसमें जाकर के अपनी राय दे सकते हैं। इससे पहले 2018 में 21वें विधि आयोग ने विचार विमर्श के बाद जारी की अपनी एक रिपोर्ट में कहा था कि फिलहाल देश को समान नागरिक संहिता की जरूरत नहीं है। विधि आयोग ने पर्सनल लॉ में ही सुधार करने की सिफारिश की थी। उसी को लेकर के विपक्ष का यह कहना है कि जब 21वें विधि आयोग ने यह कहा है कि, अ, पर्सनल लॉ में ही, अ, जो है, ब-, कुछ विचार विमर्श करना चाहिए, तो सरकार देश को असली मुद्दों से भटका क्यों रही है 22वें विधि आयोग की बात करके। लेकिन ये विधि आयोग क्या है, जैसे 22वां विधि आयोग, 21वां विधि आयोग, 20वां विधि आयोग, क्या है ये विधि आयोग, सबसे पहले आपको ये बता देते हैं। भारत में विधि आयोग का गठन स्वतंत्रता से पूर्व जब किया गया था तब से हम आपको, अ, इस, यह इतिहास बताते हैं इस विधि आयोग का। ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन में 1833 चार, चार्टर एक्ट के अंतर्गत 1834 में ब्रिटिश पार्लियामेंट में मैकाले की सिफारिश पर भारत के पहले विधि आयोग का गठन किया गया था। यानी कि भारत का पहला विधि आयोग स्वतंत्रता से पहले 1834 में किया गया। इसके बाद आप सबको बताना चाहेंगे कि विधि एवं संवैधानिक इतिहास में इसका महत्व क्या है, आप ये भी जान लीजिए। विधि आयोग का कितना महत्व है। प्रारंभ में विधि आयोग में 4 सदस्य हुआ करते थे, Lord Macaulay, Cameron, William Anderson तथा मैकलियाडे। ये चारों ऐसे थे जो पहले विधि आयोग में सम्मिलित थे। आयोग में अधिक से अधिक 5 सदस्य हो सकते थे, तो 1837 में मिलेट इसके 5वें सदस्य बने गए।
प्रथम विधि आयोग जब गठित किया गया तो उस वक्त उसको, उसका क्या उद्देश्य था विधि आयोग के गठन का, आपको बताना चाहेंगे। न्यायालय एवं न्यायालयों की कार्यप्रणाली में क्या-क्या सुधार लाया जाए, इस संबंध में सुझाव क्या-क्या देना है, ये काम था। दूसरा, न्यायालयों के अधिकार, क्षेत्र एवं शक्तियों की जांच करना, यह विधि आयोग तय करेगा। भारत में प्रचलित सभी विधियों, दीवानी, फौजदारी, लिखित एवं परंपरागत जांच पड़ताल करना, नियमों, परिनियमों, अधिनियमों आदि में परिवर्तन, परिवर्तन संशोधन आदि के बारे में सुझाव देना, पुलिस विभाग की वास्तविक स्थिति की जांच कर उनमें सुधार के उपाय सुझाना, ये विधि आयोग का काम था। अब आजादी के बाद सबसे पहले 1955 में विधि आयोग का गठन किया गया था। तब से ही समय-समय पर केंद्र सरकार विधि आयोग का गठन करती रही है। 20 फरवरी 2020 को 22वें विधि आयोग का गठन किया गया था। 20 फरवरी 2023 का, तेईस का इसका कार्यकाल खत्म हो गया था, लेकिन सरकार ने 31 अगस्त 2024 तक इसका कार्यकाल बढ़ा दिया। अब आपको बता दें कि विधि आयोग का कार्यकाल कितना होता है, कि एक जो आयोग गठित किया गया जैसे 21वां या 22वां, इसका कार्यकाल कितना होता है। विधि आयोग का कार्यकाल आमतौर पर 3 साल का होता है, लेकिन केंद्र सरकार चाहे तो इसका कार्यकाल बढ़ा सकता है। जैसे 22वें विधि आयोग का कार्यकाल सरकार ने 1.5 साल के लिए बढ़ा दिया है। इसमें कौन-कौन होता है इस विधि आयोग में, कौन-कौन से ऐसे अधिकारी हैं जिनको इसमें सम्मिलित किया जाता है। विधि आयोग में एक अध्यक्ष होता है। 22वें विधि आयोग के अध्यक्ष रिटायर्ड जस्टिस ऋतुराज अवस्थी हैं। Justice Rituraj Awasthi Karnataka high court के चीफ जस्टिस रह चुके हैं। 4 फुल टाइम सदस्य होते हैं, जिनमें सदस्य सचिव भी शामिल होते हैं। इसके अलावा कानूनी मामलों और विधायी विभाग के सचिव भी इसके सदस्य हो सकते हैं। विधि विभाग में कुछ पार्ट टाइम सदस्य भी होते हैं, लेकिन आयोग में 5 से ज्यादा पार्ट टाइम सदस्य नहीं रखे जाते आमतौर पर। विधि आयोग का काम क्या-क्या होता है? मुख्य रूप से 3 काम होते हैं, आपको बता देते हैं। वैसे तो बहुत काम होते हैं, लेकिन मुख्य रूप से 3 काम होते हैं विधि आयोग के, जो आपको हम आ, सरलता से बता देते हैं। जो पहला काम होता है, इनका यह काम होता है कि ऐसे कानूनों की पहचान करना जो अब प्रासंगिक नहीं रह गए हैं और उन्हें तत्काल प्रभाव से खत्म किया जाना। दूसरा, ऐसे कानून की पहचान करना जो आज के हिसाब से नहीं है और उनमें संशोधन या बदलाव किए जाने की जरूरत है। तीसरा, ऐसे कानूनों की पहचान करना जिनमें संशोधन या बदलाव जरूरी है, इन संशोधनों का सुझाव देना यह काम होता है विधि आयोग का।
अब ये कैसे काम करता है आपको यह भी बता दें। विधि आयोग आमतौर पर केंद्र सरकार या सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट्स के आदेश और फैसलों के आधार पर किसी प्रोजेक्ट पर काम करता है। कुछ मामलों में विधि आयोग स्वतंत्र स्वतः संज्ञान लेकर भी काम शुरू कर सकता है। काम करने का तरीका क्या है विधि आयोग का, अब आपको यह भी बता देते हैं। कमीशन के सदस्य मिलकर किसी विषय पर चर्चा करते हैं। इसके बाद जिस विषय पर कानून बनाने या संशोधन की जरूरत होती है उस पर आम जनता और उससे जुड़े लोगों की राय या सुझाव लिया जाता है। मसलन समान नागरिक संहिता के मामले में विधि आयोग ने आम जनता, सार्वजनिक संस्थानों और मान्यता प्राप्त धार्मिक संगठनों से उनकी राय और सुझाव मांगता है। एक बार सारे सुझाव और राय आने के बाद सारे सदस्य और अध्यक्ष इन पर विचार विमर्श करते हैं। इसी आधार पर फाइल या कह लीजिए आप रिपोर्ट तैयार किया जाता है। एक बार फाइल रिपोर्ट तैयार होने के बाद कमीशन उससे जुड़े कानून का ड्राफ्ट या फिर संशोधित बिल को तैयार करती है। सबसे आखिर में विधि आयोग अपनी रिपोर्ट केंद्र सरकार को सौंप देती है। आजादी के बाद से अब तक आपको बता दें तो विधि आयोग ने 277 रिपोर्ट सौंपा है सरकार को। अब सरकार क्या करती है यह भी जान लीजिए। विधि आयोग ने एक बार अपनी रिपोर्ट सरकार को सौंप दी तो विधि आयोग का काम यहां पर खत्म हो जाता है। अब यह सरकार पर निर्णय, अ, सरकार पर डिपेंड करता है कि सरकार उस रिपोर्ट को, उस रिपोर्ट को, अ, सीरियसली लेती है या उसे ठंडे बस्ते में डाल देती है या कह लीजिए कि उन सुझावों या सिफारिशों को खारिज कर देती है। तो ये विधि आयोग के काम करने का एक प्रोसेस होता है। अब यूनिफॉर्म सिविल कोड में 22वां जो विधि आयोग है वो इसी तरीके से काम करेगा। अब यूनिफॉर्म सिविल कोड में हम डिटेल बात करेंगे अगले वीडियो में, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए अब अगले वीडियो में हम यूनिफॉर्म सिविल कोड के कुछ और महत्वपूर्ण बिंदुओं पर नजर रखेंगे। आज सिर्फ चेतना मंच का मकसद था कि विधि आयोग कैसे काम करता है, पहली बार कब इसका गठन किया गया और ये किस, इसका क्या प्रोसेस है पूरा, ये आपको बताना, अ, चेतना मंच का दायित्व था और परम कर्तव्य था। चेतना मंच अगर आपकी चेतना को बढ़ाने में जरा सा भी, अ, मददगार साबित हुआ हो तो आप सब चेतना मंच को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं शिवम दुबे अभी के लिए आपसे इजाजत चाहूंगा। आप अपना बहुत ख्याल रखें। नमस्कार।